ओम शांति। आज आपका चौरासवें दिन का वरदान और इस वरदान में परमपिता परमात्मा या बाबा हमें सिखाते हैं कि हमें हर कदम पर पद्मों की कमाई जमा करते रहना है। देखा जाए तो दुनिया वाले आज धन की कमाई को जमा कर रहे हैं, लेकिन परमात्मा कहते हैं कि वो कमाई तो यहीं रह जाने वाली है, लेकिन आत्मा की जो कमाई है वो अगले जन्म तक जाएगी और मुक्ति तक जाएगी। तो हम आत्माएँ मन, बुद्धि और संस्कार लेके जाएँगे अपने साथ, बाकी सब कुछ जो भी स्थूल है यहीं का यहीं रह जाने वाला है। केवल अपने सूक्ष्म कर्म हमारे साथ जाते हैं और शरीर और शरीर की चीजें और सारे संबंध यहीं के यहीं रह जाते हैं। लेकिन उन संबंधों के साथ, उन चीजों के साथ मेरे को कर्म कैसे करने हैं, उसके लिए बीज मतलब मेरे संकल्प सही होने चाहिए। तो हर कदम, कदम मतलब हर संकल्प ही आत्मा के लिए कदम है। जैसे शरीर के लिए हर कदम से हमें अपने लक्ष्य तक पहुँचते हैं, लेकिन आत्मा का संकल्प ही एक कदम है जो कि हमें अपने आध्यात्मिक लक्ष्य तक पहुंचाता है। तो परमात्मा आज हमें सिखाते हैं कि हम क्या करें ताकि हम वो कमाई को जमा करें और क्या ना करें ताकि वो कमाई हमसे कहीं छिन ना जाए। तो देखिए आज बाबा कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं कदम कदम पर सावधानी रखते हुए, कदम कदम, अब आप समझ गए हैं कि हर संकल्प ही कदम है। अगर आपने अपवित्र संकल्प किया, किसी के बारे में घृणा करी, किसी से नफरत करी, या आपने पवित्र संकल्प किया, किसी के बारे में शुभ भावना शुभकामना रखी, किसी को दुआएँ दी, किसी की गलतियाँ ना देख करके उसकी सिर्फ अच्छाइयाँ देखी, जैसे कि कोई हंस सिर्फ मोती चुगता है और कंकड़ को छोड़ देता है। आप बगुले नहीं बने, लेकिन आप हंस बन करके उनकी अच्छाइयों को देखें, क्योंकि परमात्मा ने हर एक के अंदर कोई एक न एक अच्छाई दी हुई है। तब जाकर के आप परमात्मा से पद्मों की कमाई कर सकते हैं। तो फिर आगे बाबा क्या कहते हैं, देखें, कदम कदम पर सावधानी रखते हुए पद्मों की कमाई जमा करने वाले पदमपति भव, मल्टी मिलियन। तो पदम मीन्स मिलियन, फिर पद्मापति मतलब मल्टी मिलियन। तो बाप बच्चों को बहुत ऊँची स्टेज पर रहने की सावधानी दे रहे हैं। ऊँची स्टेज मतलब संकल्प की, सोच की प्योरिटी की लेवल बहुत ऊँची हो, ना किसी के प्रति गलत, ना अपने प्रति गलत, ना किसी के प्रति व्यर्थ, ना अपने प्रति व्यर्थ, ना किसी के प्रति अपवित्र, ना अपने प्रति अपवित्र। ऊँची स्टेज हो गई। तो बाप बच्चों को बहुत ऊँची स्टेज पर रहने की सावधानी दे रहे हैं, क्योंकि सावधानी क्यों दे रहे हैं? क्योंकि हर कर्म का फल मिलता है और कलयुग में बहुत जल्दी ही मिलता है। अगर आप अपवित्र सोचेंगे, व्यर्थ सोचेंगे, तो आपकी हो सकता है रातों की नींदें खत्म हो जाए, मिट जाए, आप सो ही ना पाए, जो कि आपके कर्मों का हिसाब किताब ही है। हम सोचते हैं कि किसी न किसी तरीके से बहुत बड़ा हिसाब किताब आता है, लेकिन व्यर्थ करते करते संकल्प, अपवित्र करते करते, क्रोध करते करते उसका असर हमारे शरीर पर पड़ता ही है। मानसिक अवस्था पर भी पड़ता है। नींद नहीं आना, नींद नहीं आना ठीक से तो शरीर के ऊपर असर पड़ेगा ही पड़ेगा, क्योंकि नींद नहीं होने से तो शरीर भी स्वस्थ नहीं बनता है ना, उसका रिपेयर नहीं होता है। तो ये सब कुछ हमारे मानसिकता से स्टार्ट होता है कि हम कदम कैसे ले रहे हैं, आत्मिक कदम, संकल्पों के कदम। तो बाप बच्चों को बहुत ऊँची स्टेज पर रहने की सावधानी दे रहे हैं, इसलिए अभी जरा भी गफलत करने का समय नहीं है। अब तो कदम कदम पर सावधानी रखते हुए कदम में पद्मों की कमाई करते पदमपति बनो। तो देखा जाए तो हमने देखा है कि भक्ति मार्ग में हम जप तप करते हैं, परमात्मा का नाम लेते हैं, हरे कृष्णा हरे कृष्णा, हरे रामा हरे रामा, है ना, शिवा शिवा शिवा, या हम किसी और प्रकार से अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर कहते हैं, या कुछ भी कहते हों, लेकिन परमात्मा कहते हैं कि जब परिस्थिति आती तो क्या आप उस समय आप वो आजान या क्या उस समय आप वो माला जप सकते हो? जब कोई व्यक्ति आपसे पूछ रहा है कि आपने ये गलती क्यों करी, तो उस समय तो आप राम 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 तो बोल नहीं सकते, कृष्णा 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 का तो बोल नहीं सकते। तो उस समय वो तप और जप से भी आगे बढ़ कर के आत्मा के पवित्रता के आधार पर ही कर्म होते हैं, जिसका ज्ञान ब्रह्मा कुमारीज में हम सीखते हैं। तो जप तप करना मतलब कि क ख घ ए बी सी डी, लेकिन अब एडवांस लेवल है ब्रह्मा कुमारीज में कि मैं आत्मा किस प्रकार से अपने मन में जप करूँ कि मेरे पवित्र संकल्प ही निकले, मेरे मन से समर्थ संकल्प ही निकले, व्यर्थ ना निकले। तो परमात्मा कहते हैं और डिटेल्स में, बाप बच्चों को बहुत ऊँची स्टेज पर रहने की सावधानी दे रहे हैं, इसलिए अभी जरा भी गफलत करने का समय नहीं है। अब तो कदम कदम पर सावधानी रखते हुए, मतलब कि हमें किस प्रकार का जप करना है, पवित्र संकल्पों का, शुद्ध संकल्पों का सावधानी देनी है। कदम में पद्मों की कमाई करते पदमपति बनो। तो वो कमाई तो दुनिया की कमाई हुई, लेकिन ये जो कमाई है ये अपने सार, अपने साथ में सारे पवित्र कर्मों को लेके जाने की कमाई, कि यादगार ऐसी रहे कि जब शरीर छोड़ रहे हैं तो सिर्फ मैंने अच्छे कर्म किए वो याद रहे, किसी के बारे में अपवित्र ना सोचा वो याद रहे, सबको दुआएँ दी वो याद रहे। तो मनसा मतलब मन, वाचा मतलब मुख से निकले हुए शब्द, और कर्मणा मतलब कि हाथ पैर से किए हुए कर्म की यादगार बिल्कुल स्वच्छ रहे।
तब है पद्मम पति बनने की कमाई। जैसे नाम है पद्मा पदम भाग्यशाली, मल्टी मिलियन फोल्ड भाग्यशाली। परमात्मा को जाना, स्व को जाना तो बहुत भाग्यशाली तो बने। करना क्या है उसको जाना, कर्म क्या है उसको जाना, और सोच क्या है उसको जाना, बोल क्या है उसको जाना, तो जाकर के पता चला कि हमें दुख क्यों हो रहा है, शांति क्यों हो रही है। तो उसका निवारण निकाला तो कितने पद्मा पदम भाग्यशाली बने। तो परमात्मा कहते हैं ऐसे कर्म भी हों, वैसे ही उसी अनुसार से कर्म भी हो कि हमें पता चल गया है कि हम बच्चे किसके हैं, तो उसके हिसाब से बच्चा किसका हो तो उसके हिसाब से कर्म मेरे वैसे होने चाहिए। कोई अगर प्राइम मिनिस्टर का, राजा का बच्चा होता है तो उसको ध्यान रहता है कि मेरे कर्म कैसे होने चाहिए। तो अब तो आप प्राइम मिनिस्टर छोड़ दीजिए, मिनिस्टर छोड़ दीजिए, आप किसी बहुत ही अमीर व्यक्ति को भी छोड़ दीजिए, आप परमात्मा सारे तीनों लोकों के मालिक के बच्चे हो तो कर्म कैसे होने चाहिए, है ना। तो परमात्मा कहते हैं एक कदम भी पदम की कमाई के बिगर ना जाए। जो भी आपके संकल्प चले वो आपके, आपको कमाई करके देके जाएं। अगर आपने व्यर्थ सोचा तो घाटा, अगर आपने अपवित्र सोचा घाटा, आपने दुआएं दी, पवित्र सोचा, सिर्फ गुण देखे औरों के अंदर तो कमाई शुरू। और अगर आप ये सोचेंगे तभी तो आप परमात्मा को याद कर पाएंगे। अगर आप व्यर्थ चिंतन करेंगे, पर का चिंतन करेंगे, औरों का पर दर्शन करेंगे, कमी कमजोरी ढूंढेंगे, तो आप परमात्मा को कब याद करेंगे? तो आपकी कमाई कैसे होगी? मनमना भव कैसे होगा? परमात्मा कहते हैं एक कदम भी पदम की कमाई के बिगर ना जाए। तो बहुत सोच समझकर श्रीमत प्रमाण, परमात्मा के हैं सर्व से ऊंचे परमपिता परमात्मा, प्रकाश बिंदु सबसे ऊंचे हैं, तो उनकी श्रीमत जो है उसके अनुसार चलना, अपनी मत नहीं, मतलब मेरी मनमानी नहीं, परमात्मा की जो मत है, जो गाइडेंस है उसके अनुसार। तो बहुत सोच समझकर श्रीमत प्रमाण हर कदम उठाओ, सोच समझकर। श्रीमत में मनमत मिक्स नहीं करो। परमात्मा ने उठना, बैठना, खाना, पीना, सोचना तक बताया हुआ है। कितने बजे उठो, कितने बजे सो, क्या देखो, क्या ना देखो, क्या बोलो, क्या ना बोलो, क्या सुनो, क्या ना सुनो। इतनी गाइडेंस तो एक पिता ही अपने बच्चे को देता है, तभी तो परम पिता कहते हैं उनको। तो इतनी गाइडेंस दी, उसको कहते हैं श्रीमत। उसके अगर उल्लंघन में गए अगर हम, तो फिर दुख होना शुरू, पाप होने शुरू। ध्यान से फिर से सुनिएगा इस वरदान को, रिपीट करिएगा, और आपका दिन शुभ हो। ओम शांति।